अभी हम लोग मैथमेटिक्स का एक क्वेश्चन लेके आए हैं, आपको जैसे दिखाई दे रहा है। आ, इसे करने का प्रयास करें, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जामिनेशन में ये पूछा गया, समय समय पूछा जाता है, ठीक है। कोई भी आप बुक्स वगैरह टेन ईयर वगैरह उठाएंगे तो उसमें देख, क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्वेश्चन है the average age of a family with five member is twenty eight years. कहता है एक फैमिली के पांच सदस्य हैं, फाइव मेंबर्स हैं, जिनकी औसतन एज ट्वेंटी एट ईयर्स है। कितनी है बेटा? ट्वेंटी एट ईयर्स है। एक फैमिली के पांच सदस्यों की औसतन आयु अट्ठाईस वर्ष है। आगे कहता है if one of the member of age twenty eight years is excluded, यदि उनमें से एक मेंबर जिसकी आयु ट्वेंटी इयर्स है एक्सक्लूड कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है, परिवार से अलग कर दिया जाता है, तो बताइए बचे हुए सदस्यों की, परिवार के अन्य सदस्यों की औसतन आयु क्या होगी। ठीक है, चलिए हम लोग क्वेश्चन करते हैं बच्चा। क्वेश्चन किस तरह से है, कहता है परिवार के पांच मेंबर्स हैं। मैं आपको दो तरह से क्वेश्चन पर समझाऊंगा, ठीक है। पहला एक जो बेसिक है, हर किताब में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। फाइव मेंबर्स हैं, औसतन आयु उनकी अट्ठाईस वर्ष है, ठीक है। इसका मतलब अट्ठाईस अट्ठाईस सभी की मान के चला जाएगा, ठीक है। औसत का मतलब सब समान है, सोशलिज्म है, समाजवाद है, ठीक है, सब बराबर है, ठीक है। तो पांच मेंबर्स की औसतन आयु अट्ठाईस वर्ष है, टोटल कितनी जाती है, इसको मल्टीप्लाई किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ कितना होता है, आठ पंजे चालीस का, चालीस की जीरो हासिल चार, ठीक है, पांच दूनी दस और चार चौदह, ठीक है। तो टोटल कितना हो जाता है, एक सौ चालीस वर्ष हो जाता है। कहता है उनमें से एक सदस्य, एक मेंबर है जो परिवार से अलग हो जाता है, जिसकी आयु कितनी है बेटा, ट्वेंटी ईयर्स है, बीस वर्ष है, परिवार से अलग हो जाता है। तो जहां पांच सदस्यों की औसतन आयु अट्ठाईस वर्ष थी और टोटल थी एक सौ चालीस वर्ष, उनमें से एक सदस्य अलग हो गया जिसकी आयु बीस वर्ष थी। तो अभी परिवार में कितने सदस्य रह गए, पांच में से एक चला गया, अब रह गए बेटा चार सदस्य, और उनकी एज कितनी रह गई, क्योंकि टोटल पांच लोगों की एक सौ चालीस वर्ष थी, उनमें से एक बीस वर्ष का चला जाता है। अब जो बाकी चार सदस्य रह गए उनकी कुल आयु मानी जाएगी, जो होगी वो होगी एक सौ बीस वर्ष, ठीक। चार सदस्यों की कुल आयु टोटल जो है एक सौ बीस वर्ष है। तो औसत क्या होगी, औसत में क्या किया जाता है, टोटल को उन उतनी संख्या से उतने मेंबर में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। चार से डिवाइड करते हैं, चार तीन बारह, ठीक है, तो thirty years will be your right answer, ठीक है। तो ये इस तरह से क्वेश्चन को किया जाएगा, ठीक है। अगर मैं दूसरा प्रोसेस बता दूं, ये तो बेसिक है जो आपको हर किताब में देखने को मिलेगा। एक सेकंड तरीका क्या है वो मैं आपको यहां समझा देता हूं। इसमें क्या किया जाएगा बेटा, यहां पे समझते हैं। कहता है एक परिवार है जिसमें सदस्यों की संख्या कितनी है बेटा, मैं इसको थोड़ा नीचे करता हूं, इसको यहां से कर लेते हैं। कहते हैं एक परिवार है जिसमें टोटल जो है फाइव मेंबर्स हैं, जिनकी औसतन आयु कितनी बताई गई है, अट्ठाईस वर्ष बताई गई है, ठीक है। परिवार में जो सदस्य हैं उनकी औसतन आयु अट्ठाईस वर्ष, इसका मतलब जो पांच सदस्य सबकी आयु अट्ठाईस अट्ठाईस वर्ष है, ठीक है। एक सदस्य चला जाता है जिसकी आयु थी बेटा बीस वर्ष, ठीक है। इसका मतलब क्या है, अगर वो परिवार में रहता तो उसकी जो आयु मानी जाएगी अट्ठाईस वर्ष, तो औसत का मतलब सब समान है, सभी अट्ठाईस अट्ठाईस के माने जाएंगे, ठीक है। जब ये परिवार में था तो इसकी आयु थी अट्ठाईस वर्ष, जब अलग हो गया तो वास्तव में इसकी जो एज है बेटा बीस वर्ष है। इसको परिवार में रहने पर कितने का बेनिफिट हो रहा था, आठ वर्ष का बेनिफिट होता। बाहर है तो भाई इंडिविजुअली है तो उसकी बीस वर्ष है, और परिवार में है तो अट्ठाईस वर्ष, तो इसको भी बेनिफिट हो रहा था आठ वर्ष का हो रहा था। तो ये जब जाएगा तो आठ वर्ष तो रह जाएंगे। अब ये आठ वर्ष जो है कितने लोगों में डिस्ट्रीब्यूट होंगे जो बाकी रह जाएंगे। एक सदस्य चला गया, परिवार में मेंबर्स कितने रह गए, चार मेंबर रह गए। चार मेंबर्स में आठ वर्ष डिस्ट्रीब्यूट होंगे, प्रत्येक को कितने मिलेंगे, दो वर्ष मिलेंगे, ठीक है। प्रत्येक को दो वर्ष मिलेंगे तो बाकी सदस्य की आयु क्या हो जाएगी, ट्वेंटी एट प्लस में टू इक्वल टू आएगा थर्टी, तो तीस वर्ष होगा। ये आपका राइट आंसर होगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को किया जा सकता है, समझ रहे हैं बात। चलिए हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए क्वेश्चन के साथ। Okay bye, best luck.